आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए बच्चों, हमारे पास एक प्रश्न है, तीन सेमी त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। इस इस पर एक बिंदु P लीजिए, बिंदु P से स्पर्श रेखा की रचना कीजिए। तो आइए हम यहाँ पे इस प्रश्न को हल कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, तीन सेमी त्रिज्या लेकर एक वृत्त बनाएँगे। आइए हम क्या करते हैं, यहाँ पे तीन सेमी त्रिज्या का एक वृत्त बनाते हैं, ठीक। ये हमारा क्या हो गया, एक वृत्त हो गया जिसकी त्रिज्या तीन सेमी है। क्लियर। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो बिंदु है वो क्या है, वो, और हमने क्या किया, ये तीन सेमी त्रिज्या का एक वृत्त बनाया। ये कितना है, ये आपका है तीन सेमी। क्लियर। ये कितना है, तीन सेमी है। ओके। और ये किसी बिंदु P पे आकर मिलता है। ओके। अब हमें क्या करना है, इस बिंदु P पे एक स्पर्श रेखा खींचना है। तो इसके स्पर्श रेखा खींचने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, बिंदु P पे नब्बे अंश का कोण बनाएँगे, ठीक। तो यहाँ पे चाप में कोई दूरी लेंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, चाप काटेंगे, ठीक। यहाँ पे हमने क्या किया, चाप काट दिया और फिर हमने क्या किया, यहाँ पे चाप काट दिया। क्लियर। और हमने क्या किया, यहाँ पे इसको P से मिला दिया, एक किरण खींच दिया, ठीक। हमने क्या किया, बिंदु P से एक किरण खींच दिया। ये कितने का है, ये आपका नब्बे अंश का कोण बना रहा है। कितने अंश का बना रहा है, नब्बे अंश का। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, सेम दूरी यहाँ से लेंगे और फिर यहाँ से लेंगे। यहाँ से लेकर हम क्या करेंगे, ऊपर चाप काटेंगे और फिर यहाँ से लेकर इसको चाप काटेंगे, ठीक। और इसको नाम दे देते हैं ए, ठीक, और ये हो गया पी। अब ये जो आपका है ए पी, देखिए ये जो आपका ए पी है, ए पी, यही आपका क्या है, यही आपका वो स्पर्श रेखा है। यही क्या है, इस वृत्त का स्पर्श रेखा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक रचना लिख लेते हैं, ठीक। तो रचना ये लिख लेते हैं। तो रचना, रचना की चरण, रचना की चरण में पहला हमने क्या किया था, यहाँ पे बिंदु, बिंदु ओ को केंद्र मानकर, केंद्र मानकर, मानकर त्रिज्या, त्रिज्या तीन सेंटीमीटर का वृत्त बनाया। क्या क्या, तीन सेंटीमीटर का वृत्त बनाया। और दूसरे चरण में हमने क्या किया, यहाँ पे त्रिज्या, त्रिज्या OP मिलाया, ठीक। और तीसरे चरण में हमने क्या किया, बिंदु P पे, बिंदु P पर कोण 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 A P O A P O नब्बे अंश बनाया, ठीक, बनाया, ओके। और चौथे चरण में, और चौथे चरण में क्या हो गया, चौथे चरण में एपी एपी एक एपी वृत्त का वृत्त का स्पर्श रेखा है, ठीक। तो यही क्या हो जाएगा, इस वृत्त का स्पर्श रेखा हो जाएगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।